हेलो दोस्तों, जय मसीह की। मेरा नाम है Vineesh Masih. Beautiful Bible stories में आप सभी का स्वागत है।
प्रियो, आज के वीडियो में हम लोग बेबीलोन के राजा नबूकदनेस्सर की कहानी देखने जा रहे हैं, जिसने बेबीलोन में एक सोने से बनी हुई मूरत बनवाया कि लोग इस मूरत की उपासना करें। आज इस कहानी में हमें राजा द्वारा किए गए अत्याचार को देखेंगे। जबरदस्ती लोगों को इस मूरत की उपासना करने को मजबूर करने की इस कहानी ने राजा की क्रूरता को दर्शाया है, परंतु इसके अंत में क्या हुआ इसे भी देखेंगे। इस कहानी को अंत तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इस कहानी में ही हमारे जीवन से भी संबंधित कुछ बातें दिखाई देने वाली है। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये कहानी शुरू होती है राजा नबूकदनेस्सर से और उसके द्वारा सोने से बनी मूरत की उपासना पर बल देने पर। परंतु इस मूरत को खड़ी कराने के पहले नबूकदनेस्सर ने यरूशलेम पर युद्ध छेड़कर यरूशलेम में परमेश्वर के भवन का सारा सामान लूटकर बेबीलोन ले आया था और यरूशलेम मंदिर को भी नष्ट किया। वहां के शहर पनाहों को भी फुकवा दिया तथा कुछ यहूदियों को भी बंदी बनाकर बेबीलोन में ले आया था। राजा ने जिस समय सोने की मूरत को खड़ा कराया और उसकी उपासना का आदेश दिया, उस समय प्रजा के साथ में शद्रक, मेशक और अबेदनगो नामक तीन यहूदी पुरुष भी शामिल थे। अब आइए इस कहानी को पूरा देखते हैं, जो हमें मिलता है दानिय्येल की पुस्तक उसके तीसरे अध्याय में उसके एक से तीस में। नबूकदनेस्सर राजा ने सोने की एक मूरत बनवाई जिसकी ऊंचाई साठ हाथ और चौड़ाई छः हाथ की थी। उसने उसको बेबीलोन के प्रांत के दूरा नामक मैदान में खड़ा कराया। तब नबूकदनेस्सर राजा ने अधिपतियों, हाकिमों, गवर्नरों, जजों, खजांचियों, न्यायियों और शास्त्रियों आदि प्रांत प्रांत के सब अधिकारियों को बुलवा भेजा कि वे उस मूरत की प्रतिष्ठा में आए जो उसने खड़ी कराई थी। तब अधिपति, हाकिम, गवर्नर, जज, खजांची, न्यायी, शास्त्री आदि प्रांत प्रांत के सब अधिकारी नबूकदनेस्सर राजा की खड़ी कराई हुई मूरत की प्रतिष्ठा के लिए इकट्ठे हुए और उस मूरत के सामने खड़े हुए। तब ढिंढोरचियों ने ऊंचे शब्द से पुकार कर कहा, हे देश देश के और जाति जाति के लोगों और भिन्न भिन्न भाषा के बोलने वालों, तुमको यह आज्ञा सुनाई जाती है कि जिस समय तुम नरसिंगे, बांसुली, वीणा, सारंगी, सितार, शहनाई आदि सब प्रकार के बाजों का शब्द सुनो, तुम उसी समय गिरकर नबूकदनेस्सर राजा की खड़ी कराई हुई सोने की मूरत को दंडवत करो।
जो कोई गिरकर दंडवत ना करेगा वह उसे धधकती हुए भट्टे के बीच में डाल दिया जाएगा। इस कारण उस समय ज्यों ही सब जाति के लोगों को नरसिंगे, बांसुरी, वीणा, सारंगी, सितार, शहनाई आदि सब प्रकार के बाजों का शब्द सुन पड़ा, त्यों ही देश देश और जाति जाति के लोगों और भिन्न भिन्न भाषा बोलने वालों ने गिरकर उस सोने की मूरत को जो नबूकदनेस्सर राजा ने खड़ाई कराई थी दंडवत किया। तभी उसी समय कई एक कसदी पुरुष राजा के पास गए और कपट से यहूदियों की चुगली खाने लगे। वे नबूकदनेस्सर राजा से कहने लगे, हे राजा, तू चिरंजीवी रहे। हे राजा, तूने तो यह आज्ञा दी थी कि जो मनुष्य नरसिंगे, बांसुरी, वीणा, सारंगी, सितार, शहनाई आदि सब प्रकार के बाजों का शब्द सुने, वह गिरकर उस सोने की मूरत को दंडवत करे, और जो कोई गिरकर दंडवत ना करे वह धधकते हुए भट्टे के बीच में डाल दिया जाए। देख, शद्रक, मेशक और अबेदनगो नामक कुछ यहूदी पुरुष हैं जिन्हें तूने बेबीलोन के प्रांत के कार्य के ऊपर नियुक्त किया है। उन पुरुषों ने हे राजा तेरी की हुई आज्ञा की कोई चिंता नहीं की। वे तेरे देवता की उपासना नहीं करते और जो सोने की मूरत तूने खड़ी कराई है उसको दंडवत नहीं करते हैं। अब नबूकदनेस्सर ने रोष और जलजलाहट में आकर आज्ञा दी कि शद्रक, मेशक और अबेदनगो को ले आया जाए। तब वे पुरुष राजा के सामने हाजिर किए गए। नबूकदनेस्सर ने उनसे पूछा, हे शद्रक, मेशक और अबेदनगो, तुम लोग जो मेरे देवता की उपासना नहीं करते और मेरी खड़ी कराई हुई सोने की मूरत को दंडवत नहीं करते, तो क्या तुम यह जानबूझकर ऐसा करते हो? यदि तुम अभी तैयार हो कि जब नरसिंगे का शब्द सुनाई देगा तब उसी क्षण गिरकर मेरी बनवाई हुई मूरत को दंडवत करो तो बच जाओगे। यदि तुम दंडवत ना करो तो इसी घड़ी धधकते हुए भट्टे के बीच में डाले जाओगे। फिर ऐसा कौन देवता है जो तुमको मेरे हाथ से छुड़ा सके? उन तीनों ने राजा से कहा, हे नबूकदनेस्सर, इस विषय में तुझे उत्तर देने का हमें कुछ प्रयोजन नहीं जान पड़ता। हमारा परमेश्वर जिसकी हम उपासना करते हैं वह हमको उस धधकते हुए भट्टे की आग से बचाने की शक्ति रखता है, वरन हे राजा वह हमें तेरे हाथ से भी छुड़ा सकता है। परंतु यदि नहीं तो हे राजा तुझे मालूम हो कि हम लोग तेरे देवता की उपासना नहीं करेंगे और न तेरी खड़ी कराई हुई सोने की मूरत को दंडवत करेंगे। अब नबूकदनेस्सर राजा झुंझला उठा और उसके चेहरे का रंग उन तीनों के प्रति बदल गया। उसने आज्ञा दी कि भट्टे को सात गुना अधिक धधका दो। फिर अपनी सेना में के कई एक बलवान पुरुषों को उसने आज्ञा दी कि इन तीनों को बांधकर उन धधकते हुए भट्टे में डाल दो। तब वे पुरुष अपने मोजों, अंगरखों, बागों और अन्य वस्त्रों सहित बांधकर उस धधकते हुए भट्टे में डाल दिए गए।
वह भट्टा तो राजा की दृढ़ आज्ञा होने के कारण अत्यंत धधकाया गया था। इस कारण जिन पुरुषों ने उन तीनों को उठाया वे ही आग की आंच से जल मरे और उसी धधकते हुए भट्टे के बीच ये तीनों पुरुष शद्रक, मेशक और अबेदनगो बंधे हुए फेंक दिए गए। अब नबूकदनेस्सर राजा अचंभित हुआ और घबराकर उठ खड़ा हुआ और अपने मंत्रियों से पूछने लगा, क्या हमने उस आग के बीच तीन ही पुरुष बांधे हुए नहीं डलवाए थे? उन्होंने राजा को उत्तर दिया, हाँ राजा, सच बात है। फिर उसने कहा, अब मैं देखता हूँ कि चार पुरुष आग के बीच खुले हुए टहल रहे हैं और उनको कुछ भी हानि नहीं पहुंची और चौथे पुरुष का स्वरूप ईश्वर के पुत्र के सदृश है। नबूकदनेस्सर ने उस धधकते हुए भट्टे के द्वार के पास जाकर कहने लगा, परम प्रधान परमेश्वर के दासों, निकल कर यहाँ आओ। यह सुनकर शद्रक, मेशक और अबेदनगो आग के बीच से निकल आए। जब अधिपति, हाकिम, गवर्नर और राजा के मंत्रियों ने जो इकट्ठे हुए थे उन पुरुषों की ओर देखा, तब उनकी देह में आग का कुछ भी प्रभाव नहीं पाया और उनके सिर का एक बाल भी ना झुलसा, ना उनके मोजे कुछ बिगड़े, ना उनमें जलने की कुछ गंध पाई गई। नबूकदनेस्सर कहने लगा, धन्य है इन तीनों का परमेश्वर, जिसने अपना दूत भेजकर अपने इन दासों को इसलिए बचाया क्योंकि इन्होंने राजा की आज्ञा ना मानकर तुझी पर भरोसा रखा और यह सोचकर अपना शरीर भी अर्पण किया कि हम अपने परमेश्वर को छोड़ किसी देवता की उपासना और दंडवत नहीं करेंगे। इसलिए अब मैं यह आज्ञा देता हूँ कि देश देश और जाति जाति के लोगों, भिन्न भिन्न भाषा बोलने वालों में से जो कोई शद्रक, मेशक और अबेदनगो के परमेश्वर की कुछ निंदा करेगा वह टुकड़े टुकड़े किया जाएगा और उसका घर घूरा बनाया जाएगा, क्योंकि ऐसा कोई और देवता नहीं जो इस रीति से बचा सके। तब राजा ने बेबीलोन के प्रांत में शद्रक, मेशक और अबेदनगो का पद और भी ऊंचा कर दिया। राजा नबूकदनेस्सर द्वारा यरूशलेम लूट में आए यहूदी बंदियों में दानियल और उसके तीन साथी शद्रक, मेशक और अबेदनगो थे। राजा द्वारा देखे गए एक स्वप्न को दानियल ने उस सपने को अर्थ सहित राजा को बता दिया था, जिसके बाद दानियल समेत उसके साथियों को ऊंचे पद पर नियुक्त किया गया था। उसके बाद की यह घटना होती है जब राजा ने अपने देवता की एक लंबी चौड़ी मूरत को बेबीलोन में दूरा नामक एक मैदान में खड़ा कराया था और वह चाहता था कि प्रांत प्रांत के सभी अधिकारी और जो भी लोग हैं और वो चाहे किसी भी पोस्ट पर, वे सब इस मूरत की प्रतिष्ठा में शामिल हो। इसलिए जितने भी ऊंचे पदों पर अधिकारी नियुक्त थे वे सब इस भव्य मूरत के सामने इकट्ठे हो गए। राजा के ढिंढोरचियों के द्वारा यह कहलवाया गया कि देश देश के लोग जब बांसुरी, वीणा, सारंगी आदि बाजों का शब्द सुने तब वे सब राजा द्वारा बनवाए गए मूरत को झुककर दंडवत करें और ऐसा ना करने पर धधकते हुए आग के भट्टे में डाल दिया जाए।
जिसमें कि शद्रक, मेशक और अबेदनगो ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और अपने परमेश्वर पर भरोसा किया। तब उन्हें धधकते हुए भट्टे में डाल दिया गया। जो लोग उन्हें भट्टे में डालने गए थे वे ही झुलसकर मर गए, क्योंकि आग की लपटें बहुत ही ज़्यादा थी। राजा नबूकदनेस्सर हैरान था उन्हें देखकर कि उसने आग के भट्टे में तीन पुरुषों को डलवाया था, परंतु चौथा कौन था? उसका रूप ईश्वर के पुत्र के समान दिख रहा था। उन तीनों की कोई भी हानि नहीं हुई थी। उन्हें देखकर ऐसा नहीं लग रहा था कि वे आग के करीब भी आए हों। तो उन तीनों को बचाने वाला जिंदा परमेश्वर थे, जिसकी वे उपासना करते थे, जिस पर भरोसा करते थे। परमेश्वर पर भरोसा उनका इतना अटूट था कि वे अपने शरीर को भी उसके नाम पर अर्पण कर दिए। सिर्फ मूरत के सामने झुकना था, फिर सब काम उनका वैसे ही चलता जैसा दिनचर्या का काम होता था। ये एक साधारण सी बात थी। प्रियो, ये साधारण नहीं था। परमेश्वर ने कहा, तुम मुझे छोड़ किसी दूसरे देवी देवता की उपासना ना करना। उन्होंने अपने परमेश्वर को प्यार किया, अपने परमेश्वर को अहमियत दिया। उन्होंने अपने सिर को किसी मूरत के सामने नहीं झुकाया, बल्कि अपना पूरा शरीर ही धधकते आग के भट्टे में सौंप दिया था। इसलिए परमेश्वर ने उन्हें बचाया। उनका एक बाल भी नहीं जला था। अब उन्हें इस तरह से जिंदा देखकर राजा हैरान था और उसने परमेश्वर को परमेश्वर माना और यह आज्ञा भी निकलवाया कि कोई भी देश हो या किसी भी जाति से हो या कोई भी भाषा के हो, यदि वे शद्रक, मेशक और अबेदनगो के परमेश्वर की निंदा करेगा तो वह टुकड़े टुकड़े किया जाएगा। सुनने में कितना अच्छा लगा, शद्रक, मेशक और अबेदनगो का परमेश्वर, क्योंकि उन्होंने अपने जान की कोई परवाह नहीं किए, इसलिए परमेश्वर ने उनके जान को बचाया और उनका पद अब और ज़्यादा ऊंचा किया गया। हमें किसी मनुष्य से डरने की ज़रूरत नहीं है, परंतु डरना उससे है जो सर्वशक्तिमान है। प्रियो, यदि आज हमारे समय में ऐसा हो तो हम क्या करेंगे? कितना प्यार करते हैं अपने परमेश्वर से। क्या इन सब परिस्थितियों में हम मरते समय तक अपने परमेश्वर का अंगीकार कर सकते हैं? क्योंकि लिखा है दूसरा तीमुथियुस तीन के बारह में, पर जितने मसीह यीशु में भक्ति के साथ जीवन बिताना चाहते हैं वे सब सताए जाएंगे। तो क्या हम मसीह के लिए दुख और सताए जाने के लिए तैयार हैं कि स्वर्ग में मिरास पाएं? लूका नौ उसके छब्बीस में लिखा है, जो कोई मुझसे और मेरी बातों से लजाएगा, मनुष्य का पुत्र भी जब अपनी और अपने पिता की और पवित्र स्वर्गदूतों की महिमा सहित आएगा तो उससे लजाएगा। शद्रक, मेशक और अबेदनगो की कहानी में उनका भरोसा अपने परमेश्वर पर अटूट था, इसलिए वे किसी राजा के आदेश से नहीं डरे, बल्कि भय माने अपने परमेश्वर का, जिसने पूरा संसार बनाया था। मत्ती दस उसके छब्बीस और अट्ठाईस में लिखा है, इसलिए मनुष्यों से मत डरना, क्योंकि कुछ ढका नहीं जो खोला ना जाएगा, और ना कुछ छिपा है जो जाना ना जाएगा। जो शरीर को घात करते हैं पर आत्मा को घात नहीं कर सकते, उनसे मत डरना, पर उसी से डरो जो आत्मा और शरीर दोनों को नरक में नष्ट कर सकता है।
राजा द्वारा धधकाए गए भट्टे की लौ से तो उनका शरीर जलता, परंतु आत्मा बच जाती, जिसे परमेश्वर ने उनके शरीर सहित आत्मा को भी बचाया, क्योंकि उन्होंने अपने परमेश्वर पर भरोसा रखा था। परंतु नरक की आग कभी भी बुझने वाली नहीं है, जो आत्मा को हमेशा तक जलाती और तड़पाती रहेगी। इसलिए आज हमें प्रार्थना करना है उस दिन और उस घड़ी के लिए जब हमारे साथ भी कभी ऐसा आए, तब प्राण देने तक परमेश्वर के प्रति ईमानदार बने रहे। परमेश्वर पिता हमें स्वयं भी बचाने के लिए हमारे साथ हैं। यीशु ने कहा, मैं जगत के अंत तक सदैव तुम्हारे साथ हूँ। इसलिए हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। उपवास, प्रार्थना, आराधना में और पवित्रताई के साथ परमेश्वर में आगे बढ़िए, उनका भय मानते हुए, क्योंकि अब समय नज़दीक है जब प्रभु यीशु मसीह का आगमन होगा। तो प्रियो, अब इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। आप सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट में लिख के बताइए। आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय मसीह की दोस्तों।